हाई दोस्तों मैं हूँ आपका फ्रेंड नमीश निगोतिया एडवोकेट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लीगल एडवाइस फॉर एवरीवन दोस्तों यदि किसी का वाइकल चोरी हो जाए तो उस केस में कैसे वो प्रथम सूचना रिपोर्ट दर्ज करवाए यदि पुलिस ओफीसर ड्यूरिंग इन्वेस्टिकिशन उस वाइकल को रिकवर कर लेते हैं तो नियायले में सुपूर्द की कैसे प्राप्त करें और यदि वाइकल प्राप्त नहीं हो पाता है पुलिस ओफीसर को एन्वेस्टिकिशन ओफीसर को तो कैसे इंशोरेंस का क्लेम लें आज के इस वीडियो में हम ये सारे पॉइंट्स डिसकस करेंगे इससे पहले मैं इविधन करूं कि यदि आपने मेरा चैनल सब्स्राइब नहीं किय वो ये है कि वो अपनी एक सारे डॉक्यूमेंट्स की ओरिजनल फाइल बनाए और ओरिजनल फाइल में क्या क्या होना चाहिए उसका रजिस्ट्रेशन सर्टिकेट होना चाहिए इंशोरेंस होना चाहिए ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए पॉलूशन कंट्रूल में तो वो होना चाहिए यदि commercial वाइकल है तो fitness certificate होना चाहिए permit होना चाहिए और government tax paid receipts होनी चाहिए इस original document की file के अलावा एक as it is photo copies की file भी बनाए और एक सावधानी रखे कि original document की file को कभी भी वाइकल में ना रखें जब तक की आप कहीं district से या state से बाहर ना जा रहे हों क्योंकि यदि ऐसा होगा तो वाइकल चोरी होने के साथ साथ ये original document भी चोरी हो जाएंगे और आपकी मुसीबट double हो जाएगी claim लेने में या police officer को documents दिखाने में या court से वाहन recover करने में अब इसके बाद जिस किसी का वाहन चोरी हो जाए तो जिस थाने में वाहन चोरी हुआ है उस थाने के jurisdiction में वहाँ पर थाने में जाकर के आपको एक प्रतम सूचना report दर्ज करवानी है प्रथम सूचना रिपोर्ट में क्या-क्या लिखना है दोस्तों प्रथम सूचना रिपोर्ट कैसे दर्ज करवाई जाती है मैं इसका डिटेल वीडियो बना चुका हूँ प्रथम सूचना रिपोर्ट में जो लिखना है वो ये है कि date of incident की कब ये घटना कारित हुई place of incident की ये कब घटना कारित हुई vehicle कौन सा था उसका registered owner कौन था और उसका registration number, engine number, chasis number क्या था और इसके साथ में आप जो है जहांच अधिकारी हैं उनको आप DL, RC और insurance की एक photocopy जरूर दीजिए और जहांच में सहयोग कीजी और ऐसी first information report दर्ज करवाने के बाद first information report की duly signed and sealed copy आप संबंदित थाने से प्राप्त कीजी इसके बाद जो next step है वो आपके insurance company को उस FIR number सहीद एक छोटा सा mail या intimation देनी है जो भी उनका insurance company का criteria है कि वो information कैसे प्राप्त करना चाते है physical letter से, mail से उस तरह से आप insurance company को तुरंत within 24 hours FIR दर्ज कराने के बाद एक information दीजिए कि मेरा ये vehicle था इस number पर आपके यहाँ पर insurance में registered है मैंने insurance policy ले रखी है जो कि valid है और इस दिन चोरी हो गया मैंने थाने में report दर्ज करवा दी है इसके बाद जो second step है यदी police officer, investigation officer यदी उस vehicle को recover कर लेते हैं तो आपको court में जाना है court में सुपुर्दगी की application लगानी है court में मानने जजज सहाब के आदेश अनुसार आपको जो है सुपुर्दगी नामा शपत पत्र पेश करना है और इसके अलावा सारे original documents जज सहाब को दिखाने है तो आपको जज सहाब आदेश करेंगे सुपुर्दगी का और सुपुर्दगी नामे पर आपको वो vehicle की custody दे देंगे सुपुर्दगी नामे पर application कैसे लगाई जाती है vehicle की custody कैसे ली जाती है इसका एक detail वीडियो मैंने बनाया है जो कि मैं description box में share कर रहा हूँ इसके बाद एक प्रशन उठता है कि यदि वो vehicle recover ना हो चोर कहीं और ले जाए और police officer या investigation officer उसको recover ना कर पाए तो हम क्या करें तो ऐसे में हमें FIR और FR की copy insurance company को देनी होती है और insurance company के सामने एक claim submit करना होता है तो अब FR police investigation जब FR लगा देते हैं तो उसके बाद हमें insurance company के पास जाकर के एक claim form भरना होता है उस claim form में जो हमें details देनी होती है कि vehicle कप चोरी हुआ उसका insurance कप तक valid था क्या हमने उसकी FIR दर्ज करवाई उसके original documents कहां पर है यह सारी detail form भरके आपको एक claim form insurance company के सामने reason बता नहोता है कि theft है यह पूरी insured है और साथ में insurance की copy भी लगानी होती है और वो claim भरना होता है जो documents claim देते समय insurance company मांगते हैं वो RC मांगते हैं इंशुरेंस मांगते हैं certified copy of FIR मांगते हैं certified copy of FR मांगते हैं claim form मांगते हैं और आपके bank account details मांगते हैं ताकि वो RTGC, NFT से वो amount जो claim amount है वो transfer कर सके अब एक प्रश्ण उठता है कि FR लगाने में पुलिस कितने समय लगाती है तो जनरली पुलिस को 60 days के अंदर-अंदर FR पेश करनी होती है तो वो 60 days से पहले वो court में उसी थाने में जहां उसका jurisdiction है उसी court के jurisdiction में final report पेश कर देती है उसकी certified copy obtain करने के बाद ही insurance company आपके claim को process करके आपको आपके bank में claim का amount देती है तो जो सबसे important document है वो है FIR यदि vehicle recover ना हो तो FR फिर original documents जैसे RC insurance policy license वो देखते हैं pollution certificate यदि required है किसी state में तो वो देखते हैं इन सब documents को insurance company लेने के बाद वो अपना एक process करती है और यदि ये सारे information documents सब कुछ सही है तो insurance company claim दे देती है हाँ वो original keys भी मांगते हैं insurance company वाले लेकिन एक बाद जरूर ध्यान रखनी है यदि इन में से कोई भी document lapse है तो insurance company किसी ने किसी आधार पर claim repudiate भी कर सकती है तो ऐसे में आपको उभोगता नया लेकि शरन लेनी पड़ेगी इसलिए सारे documents original documents और उसकी पूरी Xerox copy की दो अलग-अलग file बना करके एक vehicle owner को रखनी चाहिए तक यदि कोई ऐसी परिस्ति हो जाए क्या vehicle theft में चोरी हो जाए तो उसका claim वो आसानी से प्राप्त कर सके आज का वीडियो इतना ही Thank you friends